हेलो गाइस, आज के वीडियो में हम यार zensar technology का fundamental analysis देखने वाले हैं। इनका बिजनेस क्या है और इन्होंने यार कैसा परफॉर्म किया है पिछले कुछ सालों पे, और यार इस कंपनी पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो या नहीं, और इनके कॉम्पिटिटर को भी देखेंगे और इनके कॉम्पिटिटर से भी कंपेयर करेंगे कि इनका परफॉर्मेंस कैसा है और इनके कॉम्पिटिटर इससे बेटर कर रहे हैं या फिर ये अपने कॉम्पिटिटर से बेटर कर रहे हैं, ये सारा कुछ देखेंगे। और फिर लास्ट पे हम कंक्लूजन निकालेंगे कि ये कंपनी इन्वेस्ट करने के लिए अच्छी है या फिर नहीं। अगर यार इस कंपनी के बिजनेस की बात करो तो IT sector की कंपनी है और आप देख सकते हो कि ये ये सारे बिजनेस करते हैं, एक्सपीरियंस सर्विसेज है, डिजाइन वगैरह, एक्सपीरियंस इंजीनियरिंग ये सब प्रोवाइड कराते हैं। एडवांस इंजीनियरिंग सर्विस है जिसपे मतलब एप्लीकेशन वगैरह बनाना, डिजिटल इंजीनियरिंग करना, क्लाउड स्ट्रेटेजी वगैरह मतलब ये सब देना, डाटा इंजीनियरिंग एनालिटिक्स मतलब ए I am L, तो यार ए I am L में भी इनका बिजनेस है, और एप्लीकेशन सर्विस ये सब भी मतलब कंपनी प्रोवाइड करती है। तो यार मतलब वाइड वैरायटी ऑफ बिजनेस है इनका, लेकिन वाइड वैरायटी ऑफ बिजनेस हो जाने से कुछ नहीं होता। डेफिनेटली कंपनी अगर अच्छा परफॉर्म कर रही है, मतलब यार कुल मिला के बिजनेस अच्छा कर रही है, सेल्स अच्छा कर रही है, प्रॉफिट अच्छा कर रही है, तभी वो कंपनी इन्वेस्ट करने के लिए अच्छी होती है। तो सर्विसेज क्या देती है उससे मैटर नहीं करता। तो अभी हम यार कंपनी के बैलेंस शीट पे आ जाते हैं। तो यार बैलेंस शीट देखने से पहले हम यार इनके शेयर प्राइस को देख लें। तो अभी यार करंटली दो सौ बारह रुपए के आसपास इसका शेयर प्राइस ट्रेड कर रहा है, और अगर आप पिछले एक साल पे देखोगे तो 59% के आसपास फॉल हो चुका है। अब यार फॉल होने के क्या रीजन है ये सारा कुछ हम इनके बैलेंस शीट पे देखते हैं। तो यार अभी अगर इनके आप बैलेंस शीट को देखोगे तो रिसेंट क्वार्टर को देखिए आप, सितंबर 2020 पे जो रिजल्ट आया था वहां पे जो इन्होंने सेल्स किया था 1235 करोड़ का किया था, और यहाँ पे आप मार्जिन देखिए, मार्जिन 9% का है। अब पहले के मार्जिन देखिए 11%, 14%, 15%, 20% तक के मार्जिन रहते थे इनके, 14%। और इस तरीके से देखो यार कंपनी का फॉल होने का रीजन ये भी है कि कंपनी के मार्जिन बहुत ही ज़्यादा ड्रॉप हुए हैं। अगर यार आप पहले के मार्जिन देखो तो यार अगर आप इनके एवरेज मार्जिन निकाल के देखोगे ना तो ऑलमोस्ट यार 15% के आसपास इनके एवरेज मार्जिन है। यहाँ पे देख सकते हो 14, 15, कभी हल्का फुल्का 12 हो गया, 18, 15, तो इस तरीके से एवरेज निकालोगे तो यार ऑलमोस्ट 13 या 14 के आसपास का इनका मार्जिन बैठता है, ठीक है। अभी यार अगर आप रिसेंट क्वार्टर का मार्जिन देखोगे तो 9% और 11%, ठीक है। तो इस तरीके से मार्जिन फॉल हुए हैं। इस तरीके से यार कंपनी का शेयर प्राइस भी बहुत ही ज़्यादा फॉल हुआ। लेकिन यार यही कारण नहीं है कि कंपनी का शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा फॉल हुआ, क्योंकि कंपनी ना बहुत ही ज़्यादा हाई वैल्यूएशन पे चली गई थी। तो क्योंकि आपको पता होगा कि IT sector पे 2021 पे बहुत ही तगड़ा बूम आया था। 2021 पे मतलब IT sector सारी कंपनी ऑलमोस्ट भाग रही थी। तो यार इस कारण ना ये कंपनी भी बहुत ही ज़्यादा भागी, लेकिन यार जो वैल्यूएशन ये कंपनी डिजर्व करती थी उससे कई ज़्यादा इसका वैल्यूएशन हो गया, क्योंकि यार बुल रन ऐसा ही होता है, जब भाग रहा होता है मार्केट तो यार बहुत ही बुरी तरीके से भागता है और उस पर सारी कंपनियां उस सेक्टर की भागने लगती हैं। तो सेम यार इसके साथ भी हुआ, ये भी कंपनी बहुत ज़्यादा भागी लेकिन इसका वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा हो गया था। इस कारण यार कंपनी 50-60% से ज़्यादा फॉल हुई। तो मेन रीजन ये था इतना ज़्यादा फॉल होने का। लेकिन यार कई लोगों को यार कंपनी काफ़ी ज़्यादा सस्ती लगती है, क्योंकि यार 13 के मल्टीपल पे है और शायद ही IT sector की कोई कंपनी 13 या 14 के मल्टीपल के आसपास आपको मार्केट पे मिलेगी। देखने पे तो बहुत ज़्यादा सस्ती लगती है, लेकिन क्या ये कंपनी इन्वेस्ट करने के लिए अच्छी है? क्या यार आपको ये कम समय पे ज़्यादा रिटर्न दे सकती है? डेफिनेटली हम देखते हैं। तो यार सेल्स तो आपने देख लिए कि कैसा कंपनी ने परफॉर्म किया। अभी हम यार इनके ना थोड़े ईयरली सेल्स देख लेते हैं कि कंपनी ने ईयरली कैसा परफॉर्म किया।
तो आप देख सकते हो कि पिछले तीन साल पे और पाँच साल पे इनके सेल्स ग्रोथ दो परसेंट और सात परसेंट के आसपास रहे और प्रॉफिट ग्रोथ बारह बारह परसेंट कंपाउंडेड रहे हैं डेफिनेटली। और स्टॉक प्राइस देख सकते हो चार परसेंट और आठ परसेंट के आसपास इन्होंने मतलब ग्रोथ दिखाई। और डेफिनेटली यार कंपनी ना देखो, अब आपको लग रहा होगा कि ये अच्छा है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। क्यों? क्योंकि आप इनके कॉम्पिटिटर से मैच करो तो यार अगर आप इनके कॉम्पिटिटर से मैच करोगे ना तो यार काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रखी है इनके कॉम्पिटिटर। अगर उनके सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो इस कंपनी से कई ज़्यादा है। डेफिनेटली यार कोई व्यक्ति अगर यार IT sector पे इन्वेस्ट करने के लिए जाता है और इनके कॉम्पिटिटर को देखता है कि इनसे बेटर परफॉर्म कर रहे हैं तो डेफिनेटली इस कंपनी पे लोग काहे इन्वेस्ट करेंगे, और इसलिए इस कंपनी के शेयर प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं भागे हैं। तो यार मार्केट पे कोई चीज़ सस्ती होती है तो आपको सोचना चाहिए कि क्यों सस्ती है, और डेफिनेटली यही रीजन है कंपनी के सस्ते होने का, क्योंकि कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं की है। अभी यार अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आप देख सकते हो कि एफ I I S और डी I S ने कंटिन्यू अपने होल्डिंग को डिक्रीज किया है। अगर यार 2019 पे देखोगे तो इनके पास 17% के आसपास होल्डिंग थी, ऑलमोस्ट बोल दो 18% के आसपास, और अभी 9% के आसपास बची है। तो एफ I S ने आधे से ज्यादा अपना स्टेक यहाँ पे सेल कर दिया है, और डी I S की होल्डिंग देखोगे तो उन्होंने मतलब यार अपनी आधी होल्डिंग मतलब 50% होल्डिंग सेल कर दी है, क्योंकि पहले 24% इनके पास स्टेक था और अभी 12% के आसपास स्टेक है। तो यार सारी होल्डिंग जा रही पब्लिक के पास। तो यार बाकी आप समझदार हो, यहाँ पे आप देख सकते हो कि पब्लिक के पास होल्डिंग आ रही है और बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं वो कंपनी के स्टेक्स को सेल कर रहे हैं। तो डेफिनेटली यही रीजन है कंपनी के फॉल होने के, क्योंकि यार इनके बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है जो स्टेक को सेल कर रहे हैं, तो कंपनी तो इस तरीके से फॉल हो गई। अब यार एक चीज और देखते हैं लोग कि यार ये कंपनी डेट फ्री है, और डेट फ्री कंपनी पे वो इन्वेस्ट करने के लिए मतलब यार काफ़ी ज़्यादा उतावले होते हैं। लेकिन यार IT sector की कंपनी जो होती है वो डेट फ्री ही होती है, क्योंकि IT sector पे जो मेन एक्सपेंस होता है वो एम्प्लॉय का होता है, बाकी यार अदर कोई ज़्यादा एक्सपेंस नहीं होते, क्योंकि इनके जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो घर पे भी बैठ के काम कर सकते हैं। ऑफिस एक बार ही सेटअप करना पड़ता है और ऑफिस के लिए लैपटॉप एक बार ही लेना पड़ता है। तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मेजर एक्सपेंस नहीं होते हैं IT sector के, इसलिए जो IT sector की कंपनियां होती हैं मेजोरिटी आपको डेट फ्री कंपनी मिलेगी, या तो उनके पास बहुत ही ज़्यादा कम डेट होगा, क्योंकि उनके पास जो कैश रिजर्व्स होते हैं वो उससे ही काम चला लेते हैं, उनके पास इनफ रिजर्व्स होते हैं। तो यार अभी यार इनके थोड़े हम कॉम्पिटिटर को देख लेते हैं। तो अगर आप इनके कॉम्पिटिटर से कंपेयर करोगे तो जो zensar technology है ना उसका पी सबसे कम है, और डेफिनेटली यार ये सबसे ज़्यादा फॉल भी हुआ। और फॉल होने का कारण ये भी है कि सबसे बुरा परफॉर्मेंस जो क्वार्टरली रिजल्ट पे है zensar technology के ही आए हैं। अगर आप यार इनके परफॉर्मर्स को मतलब यार इनके कॉम्पिटिटर को देख लो तो KPIT technology देख लो आप, तो इसका पी देख लो 59 के आसपास है, और डेफिनेटली ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म की है। और आप देख सकते हो कि यार पिछले तीन साल पे कंपनी का परफॉर्मेंस किस तरीके से और सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ कैसे है। तो यार कंपनी डेफिनेटली नई है, ज़्यादा पुरानी कंपनी नहीं, लेकिन फिर भी आप देख सकते हो कि बाकी IT sector की कंपनियां कैसे परफॉर्म कर रही है। आप कोफोर्ज को भी देख सकते हो कि ये कैसा परफॉर्म कर रही है। आप देख सकते हो कि इनके सेल्स ड्रॉप नहीं हुए और इनका शेयर प्राइस काफ़ी अच्छी तरीके से भागा है। डेफिनेटली तीस परसेंट ये भी फॉल हुआ है। इसका रीजन ये है कि IT sector की कंपनियां हाई वैल्यूएशन पे गई थी पिछले साल, मैंने ऑलरेडी रीजन बता दिए, लेकिन यार एटलीस्ट साठ परसेंट तो फॉल नहीं हुआ। zensar technology अपने वैल्यू का साठ परसेंट वेल्थ कमा चुका है, तो यार ये है। तो डेफिनेटली अगर आप मेरी रिकमेंडेशन पूछोगे कि zensar technology पे इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, तो देखो यार आप हाई रिस्क टेकिंग कैपेसिटी रखते हैं तो डेफिनेटली आप जाइए zensar technology की ओर, और उसमें भी आप थोड़ा बहुत शेयर रखिए, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये कंपनी हाई रिस्क टेकर्स के लिए है। क्योंकि क्योंकि आप देख ही सकते हो कि यहाँ पे जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं वो सेल करके जा रहे हैं। और यार अगर आप नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर हो, है ना, और आपको अपने कैपिटल को सेफ रखना है तो आपको सेफ कंपनी पे इन्वेस्ट करना पड़ेगा जो कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, कंटिन्यू कंसिस्टेंट अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रही है और जिन पे मतलब यार इन्वेस्टर्स का भरोसा भी बना हुआ है। तो डेफिनेटली आप यार इस कंपनी को इग्नोर कर सकते हो अगर आप यार नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर हो। और अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो तब तो बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि शॉर्ट टर्म पे भी कंपनी अभी बिल्कुल भी भागने नहीं चाह रही, क्योंकि आईटी सेक्टर कंपनी पे ऑलरेडी काफी ज्यादा प्रेशर है और कंपनी जिस तरीके से परफॉर्म कर रही है और कर रखी है तो डेफिनेटली अभी तो फिलहाल ये कंपनी भागने नहीं वाली। तो यार आप इन फ्यूचर कंपनी पे इन्वेस्ट करने के बारे पे देख सकते हो, बस यार कंपनी को ट्रैक करते रहना, कंपनी के रिजल्ट्स को देखना, अगर कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी तो डेफिनेटली आप इन पे इन्वेस्ट करने के बारे पे सोचना। लेकिन अभी फिलहाल यार कंपनी अच्छी, अच्छे कंडीशन पे नहीं है इन्वेस्ट करने के लिए। इनसे बेटर अगर आप इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी देख ही रहे हो आईटी सेक्टर कंपनी पे, तो आप टीसीएस पे इन्वेस्ट कर सकते हो, केपीआईटी पे कर सकते हो, कोफोर्ज पे भी कर सकते हो, काफ़ी अच्छा परफॉर्म की है, Larsen and Toubro, Infotech, Mindtree, ऐसे ऐसी कंपनियों पे देख सकते हो। मैंने जिन भी कंपनी के नाम लिए अपने आप पे बहुत अच्छे हैं, लेकिन अभी भी मैं आपको अपना ओपिनियन ही शेयर कर रहा हूँ। आप इन्वेस्ट करो तो अपने यार पर्सनल एक्सपीरियंस से और ठीक है अपने कोच वगैरह से गाइड लेके इन्वेस्ट करिए। तो गाइस ये तो रहा मेरा अपना खुद का ओपिनियन। तो यार आई होप यार ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरीके के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching this video and have a good day.